Hello everyone, the topic we will cover today neurological disorder. Neurological disorder तंत्रिका तंत्र के रोग। अब तंत्रिका तंत्र के रोग जो बच्चों में होते हैं वो अलग होते हैं, तो आज हम उनकी बात करेंगे क्योंकि Child Health Nursing से ये टॉपिक लिया गया है Neurological disorder का, तो हम उससे रिलेटेड टॉपिक की बात करेंगे। तो इसमें जो तंत्रिका तंत्र का रोग होता है, मतलब कहीं ना कहीं वो ब्रेन या फिर मस्तिष्क या फिर क्या है रीढ़ की हड्डी से जुड़ा हुआ रोग होगा। तो जो बच्चों में बहुत ज्यादा सामान्य रूप से पाया जाता है वो कौन-कौन सा है? सबसे पहले कन्वल्जन्स, फिर एपिलेप्सी जिसको बोलते हैं मिर्गी आना, और कन्वल्जन्स में क्या है झटके आते हैं। उसके बाद फिर इस-, स्पाइना बाइफिडा। स्पाइना बाइफिडा में क्या होता है वो मैं आगे आपको बताऊंगी। और साथ-साथ मेनिंजाइटिस। मेनिंजाइटिस में क्या होता है, जो आवरण होता है दि-, अ, ब्रेन का, या जिसको वो बोलते हैं दिमाग या फिर मस्तिष्क, उसमें क्या है सूजन आ जाती है। तो ये सारी चीजें हैं जो तंत्रिका तंत्र के रोग हैं जिनमें जो सम्मिलित हैं इसमें, तो इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली बात जो हम करते हैं वो कन्वर्जन की करते हैं, जिनमें क्या है एक बच्चे को झटके आते हैं। झटके आने का क्या मतलब है कि जो बच्चा है उसकी जो मांसपेशियां हैं उसमें ऐंठन होंगी, और ऐंठन के साथ-साथ क्या होगा, जो बच्चा है उसकी आंखें, अ, उसके आंखों में क्या है जो गति होगी वो क्या है बिल्कुल या फिर नहीं होगी या फिर बहुत ज्यादा होगी, क्योंकि इसमें तंत्रिका तंत्र में जो सूचनाएं होती हैं उनका वहन क्या है बढ़ जाता है, इस वजह से ऐसा होता है। तो इनके क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं, मतलब किस-किस वजह से ये हो सकता है। तो इनके हो-, होने की वजह ये है कि हो सकता है कि जो माँ है वो जब प्रेग्नेंट थी, जब वो उस, जब वो बच्चा वोम में था, मतलब उसके गर्भ में था, तब उस टाइम पे उस, उनको फॉलिक एसिड की गोलियां होती हैं वो सही से ना मिली हों, या फिर मीजल्स, मम्स, रुबेला इस तरीके का माँ को कोई रोग हुआ हो उस समय पे, या फिर उस बच्चे को क्या है कोई और साथ में बीमारी हो हृदय की। तो इन सारे रूप में ये क्या है, इन सारे केसेस में ये बीमारी हो सकती है कन्वल्जन की। अब इसमें साइन एंड सिम्टम्स मैं ऑलरेडी आप लोग को बता चुकी हूँ कि क्या-क्या चिन्ह एवं लक्षण आ सकते हैं। तो क्या-क्या चिन्ह एवं लक्षण आ सकते हैं, मांसपेशियों में ऐंठन होगी, आंखें, आंखों में या फिर बहुत ज्यादा गति होगी या फिर बिल्कुल ही गति नहीं होगी, और साथ ही साथ जो बच्चा होगा कभी-कभी क्या है बेहोश हो जाता है जब सीवियर कंडीशन हो जाती है। तो ये सारी चीजें इनके लक्षण हैं। अब इनके लक्षण के बाद जांच एवं परीक्षण कैसे करेंगे? जांच एवं परीक्षण करने के लिए जो पर, परिमस्तिष्क होता है उसमें क्या है, क्या पाया जाता है, द्रव्य पाया जाता है। उस द्रव्य की जांच करके या फिर खून की जांच करके या फिर इन लक्षणों के आधार पे हम जांच एवं परीक्षण कर सकते हैं, जिसको शारीरिक परीक्षण बोलते हैं। इतिहास में हमें क्या जानना है कि माँ जो है उसने गर्भ के दौरान कौन-कौन सी दवाइयाँ खाई, कौन-कौन से टीके लगे हैं, ये सारी चीजें पूछ के हम पता कर सकते हैं। अब जो बच्चा है उसके लिए क्या कर सकते हैं, एक्सरे कर सकते हैं। एक्सरे कहाँ का करना है, रीढ़ की हड्डी का। अगर उस रीढ़ की हड्डी में कोई दिक्कत होती है तो भी क्या है, कन्वर्जन यानी झटके आने के क्या है बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। अब इसका उपाय और बचाव कैसे किया जा सकता है, तो उपाय और बचाव के लिए सबसे पहला जो हम कर सकते हैं वो एक माँ के लिए कर सकते हैं कि जब वो गर्भ धारण करती है तो उनको फोलिक एसिड की गोलियां मिलनी चाहिए। मीजल्स, मम्स, रुबेला इस तरीके का टीकाकरण उनका पहले से होना चाहिए। टिटनेस का टीकाकरण उनका होना चाहिए। अब जब बच्चा पैदा हो गया उसके बाद उसको कन्वर्जन्स आ रहे हैं तब क्या है, एंटी कन्वर्जन ड्रग्स दे सकते हैं, एंटीबायोटिक दे सकते हैं इन्फेक्शन को कंट्रोल करने के लिए। बाकी सारा सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट्स करते हैं, डॉक्टर जैसा एडवाइस करता है या डॉक्टर जैसी सलाह देता है। ये बात हुई कन्वर्जन्स की, झटके की बात हुई कि क्या इसमें कर सकते हैं, क्या-क्या लक्षण होते हैं। अब बात करते हैं एपिलेप्सी, जिसको मिर्गी बोलते हैं। आ, इसमें क्या होता है, क्या-क्या इसमें प्रॉब्लम होती है। जो ये मिर्गी होती है इसमें जो तंत्रिका संवहन तंत्र है उसकी जो सूचनाएं होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो बढ़ने की वजह से जो बच्चा है उसमें बहुत ज़्यादा जब संवहन होने लगता है तो वो बेहोश हो जाता है। बेहोशी के साथ साथ जो उसका मुख है उससे बहुत सारे द्रव्य या फिर कहेंगे लार ये बाहर आने लगते हैं। तो ये इसमें ऐसा होता है। अब देखा जाए कि चिन्ह एवं लक्षण क्या होते हैं, तो चिन्ह एवं लक्षण के लिए जो बच्चा है या फिर जिसको ये बीमारी हुई है वो क्या है, उनकी पेशियों की गति बढ़ जाएगी और आंखों की जो गति है वो बढ़ जाएगी और बच्चा होश में नहीं रहेगा। या फिर अगर देखा जाए तो ये कंडीशन आने से पहले बच्चा खाना पीना बंद कर देता है और जो बच्चा है उसको कभी-कभी अगर किसी इन्फेक्शन की वजह से ये हो रहा है तो बुखार भी आता है, जिसको कभी-कभी किस कैटेगरी में रखते हैं, बोलते हैं दिमागी बुखार है। तो ये सारी चीजें हो सकती हैं। अब जांच एवं परीक्षण कैसे करते हैं? जांच एवं परीक्षण करने के लिए नैदानिक इतिहास लेना जरूरी होता है, शारीरिक परीक्षण करना जरूरी होता है, एक्सरे जरूरी होता है, एमआरआई और सीटी स्कैन भी करा सकते हैं। अब देखते हैं कि इसका उपाय एवं बचाव कैसे करते हैं। तो इसका जो दवाई से जुड़ा हुआ जो उपचार है वो एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है, मतलब एपिलेप्सी को रोकने के लिए दवाइयां दी जाती हैं। साथ ही साथ सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट कर सकते हैं डॉक्टर की सलाह से। और बच्चे को जब हम भर्ती करते हैं तो उनकी सुरक्षा का पूरा ख्याल रखना है, क्योंकि मिर्गी के दौरान बच्चा कहीं भी इधर उधर गिर सकता है, तो पूरी सुरक्षा उनकी रखना है, रिस्ट्रेंट लगाना है। अब अगली बात करते हैं कि और आगे क्या हो सकता है इसमें, तो आगे की जो इसमें तंत्रिका तंत्र की बीमारियां हैं वो है स्पाइना बाइफिडा। स्पाइना बाइफिडा में क्या होता है, ये जैसे कि नाम से पता चल रहा है स्पाइना, जिसको स्पाइन से हम लोग जोड़ते हैं, रीढ़ की हड्डी जिसको बोला जाता है, ये रीढ़ की हड्डी से जुड़ा हुआ रोग है। इसमें क्या हो जाता है, कभी-कभी जो रीढ़ की हड्डी के अंदर जो नाल जाती है उसमें या फिर वो पूरी तरीके से विकसित नहीं होगी, या फिर बाहर की तरफ निकल आएगी, या फिर कभी-कभी क्या होगा वो कहीं ना कहीं दब जाएगी। तो इसकी वजह से ये सारी जो दिक्कतें होती हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगी चिन्ह एवं लक्षण में। अब ये जानना जरूरी है कि ये किस वजह से होता है। इसका भी वही रीजन है कि जब गर्भ के दौरान क्या है, माँ को सही तरीके से पोषण ना मिला हो, फोलिक एसिड की गोलियां ना मिली हो, ये सारी चीजें हो सकती हैं, या फिर वंशानुगत हो, और या फिर जो बच्चा है वो पूरी तरीके से अभी डेवलप ही नहीं हुआ हो, तो उन सारे केस में ये ऐसा हो सकता है। अब उपाय एवं बचाव के लिए जो बच्चा है उसको डॉक्टर के पास ले जाते हैं, वहाँ पे जांच एवं परीक्षण होता है। जांच एवं परीक्षण होने के बाद इनका उपाय किया जा सकता है, जिसमें कि सर्जिकल ट्रीटमेंट्स करते हैं। सर्जरी करके ये जो रीढ़ की बीमारी है इसको क्या है, सही किया जा सकता है, और साथ ही साथ इसमें एंटीबायोटिक्स देते हैं, बाकी सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट करते हैं डॉक्टर की एडवाइस से। अब अगर अगली बात करें तो और क्या इसमें तंत्रिका तंत्र में और कौन-कौन सी बीमारियां हैं। जो अगली बीमारी है उसको हाइड्रोसिफेलस बोलते हैं। हाइड्रोसिफेलस में क्या होता है, जिसको बड़ा सर भी बोलते हैं। बड़ा सर का मतलब है जब बच्चा पैदा होता है तो एक निश्चित आकार से बड़ा उसका सर होता है, और ये किस वजह से होता है, जब परमस्तिष्क से निकलने वाला द्रव्य कहीं ना कहीं जाके क्या है, ऑब्स्ट्रक्ट हो, मतलब आगे ना बढ़ पाए, तो वो एक जगह क्या है रुक जाता है और वहीं पे अपना स्थान ग्रहण कर लेता है, जिसकी वजह से जो सर होता है वो बड़ा दिखाई देने लगता है। इससे बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। क्या साइन एंड सिम्टम्स आते हैं, क्या चिन्ह एवं लक्षण आते हैं, जो बच्चे की आंख की जो पुतलियां होती हैं वो क्या होगा, अपने स्थान पे नहीं रहेंगी। इसमें ऐसा दिखता है जैसे कि उनकी आंख की पुतलियां ऐसे दिखेंगी जैसे जो आसमान होता है उसमें सूर्य जब डूब रहा हो उस तरीके की स्थिति आ जाती है। तो ये इसकी स्थिति है, सर भारी होगा, बुखार आएगा, ये सारी चीजें इसमें होती हैं। जांच एवं परीक्षण के लिए आप परिमस्तिष्क के द्रव का परीक्षण कर सकते हैं, ब्लड टेस्ट कर सकते हैं जिसको रक्त का जांच बोलते हैं, और सीटी स्कैन और एमआरआई किया जा सकता है। साथ ही साथ इसका उपाय एवं बचाव क्या कर सकते हैं, आप सीएसएफ को क्या है बाहर निकाल सकते हैं, जिसकी वजह से क्या है कुछ दिनों में जो बच्चे का सर है वो क्या है सही हो जाएगा। सीएसएफ निकालते कैसे हैं, एक ऑपरेशन की प्रक्रिया होती है, शंट डाल करके और इसमें क्या करते हैं बाहर कर देते हैं।
अब साथ ही साथ एंटीबायोटिक्स देते हैं, सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट करते हैं और बच्चे को क्या है पूरी तरीके से उसकी देखभाल करते हैं। अगर अब अगला देखा जाए तो इसमें मैंने एक और इसमें एक बीमारी देखी है, वो है मेनिंजाइटिस। मेनिंजाइटिस में क्या होता है, जो मस्तिष्क से लेके मेरुरज्जु तक, जिसको रीढ़ की हड्डी बोलते हैं, जो इनका आवरण होता है उसमें क्या है, सूजन आ जाती है। उनके आवरण में जो सूजन आती है उसको बोलते हैं मेनिंजाइटिस, जिसकी वजह से बच्चे को बुखार आता है, साथ ही साथ बच्चा खाना पीना छोड़ देता है कुछ भी, और बच्चे को उल्टियाँ होती हैं और कभी-कभी क्या है कन्वर्जन्स आते हैं, जिसको झटके भी बोलते हैं। उसके बाद अब इसका जांच एवं परीक्षण कैसे करेंगे? जांच एवं परीक्षण करने के लिए नैदानिक इतिहास, शारीरिक परीक्षण और फिर उसके बाद क्या कर सकते हैं, इसमें सिटी स्कैन और एमआरआई करवा सकते हैं। फिर डॉक्टर की सलाह से आप जो है मेनिंजाइटिस के लिए दवा दे सकते हैं, सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट कर सकते हैं और ये सारी चीज़ें करने के बाद एक बच्चे के मेनिंजाइटिस को क्या है मैनेज किया जा सकता है। साथ ही साथ एक नर्स की क्या भूमिका होती है किसी तंत्रिका तंत्र के रोग में या बीमारी में, तो एक नर्स को उनकी पूर्ण रूप से देखभाल करनी चाहिए, झटके आते हैं तो उनमें रिस्ट्रेन करके रखना चाहिए और साथ ही साथ समय-समय पर उनको दवाइयाँ देनी है और उनकी माँ को स्वास्थ्य शिक्षा देनी है। So that is today for our topic. This is Kirti signing off. Bye for the next video.